नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी दोस्त मोनिका और आपका अपने चैनल में स्वागत करती हूं। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम जानेंगे।
Models of information processing. Information processing का मतलब होता है किसी भी इंफॉर्मेशन को इस तरीके से प्रोसेस करना कि उसके बारे में समझ आ जाए। Cognitive Psychology में information processing का मतलब होता है अंडरस्टैंड करना ह्यूमन थिंकिंग के बारे में, कैसे कोई भी इंसान किसी भी इंफॉर्मेशन को परसीव करता है, उसे रिमेंबर करता है और ज़रूरत पड़ने पर उस इंफॉर्मेशन को रिकॉल करता है। बहुत से psychologist ने memory को समझने के लिए उसके लिए डिफरेंट मॉडल्स दिए हैं। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Waugh and Norman's model of primary and secondary memory. Waugh and Norman ने 1965 में एक थ्योरी दी जिसमें उन्होंने memory को टू पार्ट्स में डिवाइड किया। उन्होंने कहा कि हमारी memory होती है एक primary memory जिसे वो short term memory storage system कहते हैं, और दूसरी होती है secondary memory जिसे वो long term memory storage system कहते हैं। और उन्होंने कहा कि primary memory बिल्कुल ही इंडिपेंडेंट होती है secondary memory से। उन्होंने अपने memory मॉडल में कहा कि primary memory यानी कि जिसे वो short term storage system कहते हैं, उसकी दो इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं। पहला, उसकी लिमिटेड कैपेसिटी होती है। लिमिटेड कैपेसिटी का मतलब होता है कि एक टाइम पे हम अपने शॉर्ट टर्म memory में कुछ लिमिटेड अमाउंट ऑफ इंफॉर्मेशन ही स्टोर कर सकते हैं। जैसे कि एक बुक शेल्फ है, उसमें हम एक लिमिटेड नंबर ऑफ बुक्स ही रख सकते हैं। तो उन्होंने कहा कि memory लॉस ना सिर्फ इसलिए होता है क्योंकि वो टाइम के साथ इंफॉर्मेशन पुरानी हो जाती है इसलिए हम उसे भूल जाते हैं, बल्कि इसलिए होता है क्योंकि हमारी शॉर्ट टर्म memory की लिमिटेड कैपेसिटी होती है और एक लेवल से ज़्यादा इंफॉर्मेशन हम अपनी शॉर्ट टर्म memory के अंदर स्टोर नहीं कर पाते। Waugh and Norman ने अपने मॉडल को टेस्ट करने के लिए एक एक्सपेरिमेंट किया। उस एक्सपेरिमेंट में उन्होंने लिस्ट ऑफ 16 डिजिट लिए, मतलब कि उन्होंने 16 अलग-अलग नंबर लिए और उन्होंने डिफरेंट लोगों के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया। पहली बार तो उन्होंने एक एक नंबर, मतलब कि जो 16 नंबर थे उनको एक एक सेकंड के बाद, दूसरे केस में उन्होंने ये जो 16 नंबर थे उनको एक एक सेकंड के बाद नहीं बल्कि चार चार सेकंड के बाद बोला। तो वो एक्सपेरिमेंट के थ्रू टेस्ट करना चाहते थे कि क्या कोई चीज़ जैसे अगर जल्दी जल्दी बोलें तो वो हमें जल्दी भूल जाती है, या फिर एक नंबर जिसे हमने 4 सेकंड के बाद दूसरा नंबर बोला तो उसे हमें स्टोरेज करने का टाइम ज़्यादा मिला, तो क्या उस स्टेज में हम चीज़ों को ज़्यादा देर तक याद रख पाते हैं।
तो उसमें वो ये टेस्ट करना चाहते थे कि क्या कोई इंफॉर्मेशन पुरानी होने की वजह से हमारी शॉर्ट टर्म memory से बाहर निकलती है या फिर जब नई इंफॉर्मेशन आती है तो हमारी एग्जिस्टिंग इंफॉर्मेशन जो है वो इंटरफेयर होती है, इसकी वजह से हम पुरानी इंफॉर्मेशन को भूल जाते हैं। वो अपने एक्सपेरिमेंट से ये टेस्ट करना चाहते थे कि क्या कोई इंफॉर्मेशन हम इसलिए भूलते हैं कि वो पुरानी हो गई है या फिर हम उस इंफॉर्मेशन को इसलिए भूलते हैं कि उसके अंदर इंटरफेरेंस हो गई है, मतलब कि हमारी primary memory या फिर शॉर्ट टर्म memory में जैसे हमने कोई पाँच डिजिट बोले तो उन पाँच डिजिट के बाद अगर हमने कोई और नए डिजिट बोले तो हमारे जो पुराने डिजिट्स हैं हम उन्हें भूल जाएंगे। उन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट में बताया कि जो उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था जिसमें उन्होंने डिजिट्स बताए थे, तो चाहे वो डिजिट एक सेकंड के बाद बताएं या फिर वो डिजिट चार सेकंड के गैप के बाद बताएं, उन दोनों ही केस में उन नंबर्स को सेम ही टाइम के लिए रिकॉल कर पा रहे थे। तो उन्होंने इससे ये कंक्लूजन निकाली कि मतलब कि दोनों ही केस में वो सेम टाइम पे इंफॉर्मेशन को भूल रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि इंटरफेरेंस मतलब कि जब एक नई इंफॉर्मेशन आती है तो उस केस में हमारी शॉर्ट टर्म memory की जो इंफॉर्मेशन है उसके डिके होने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हमने जाना Waugh's and Norman's model of primary and secondary memory. Next video में हम जानेंगे स्टेज मॉडल के बारे में।
मैं लाती रहूँगी ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव से वीडियोस। अगर आप मिस नहीं करना चाहते तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हैं। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी दोस्त Monica. Wish you all health and happiness. Take care, bye, thank you.